सभी दर्शक कृपया ध्यान दें, इस वीडियो में प्रयोग किए गए सारे फोटो और कहानियां पूरी तरह से फिजिक्स से जुड़ी हुई हैं, जिनका दूर दूर तक आर्ट्स और कॉमर्स से कोई लेना देना नहीं है। इसलिए हमारा आर्ट्स और कॉमर्स वालों से अनुरोध है कि वो इस वीडियो से दूर ही रहें। यदि आप साइंस वाले हैं तो अपनी अपनी कुर्सी की पेटी बांध लें, क्योंकि कार्यक्रम शुरू होने वाला है। धन्यवाद। हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Hemant Kesharwani और आज मैं physics Part-1 का Chapter-2 स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता पढ़ाना स्टार्ट कर रहा हूं। आज के लेक्चर में हम लोग वैद्युत विभव और वैद्युत विभवान्तर क्या होता है ये जानेंगे और साथ ही साथ बिन्दु आवेश के कारण वैद्युत विभव ज्ञात करना सीखेंगे। तो चलिए बिना देर किए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आप सभी को पिछले वीडियोस में ही बताया था कि स्थिर वैद्युत की इकाई जो है एनसीईआरटी बुक में दो चैप्टर में डिवाइडेड है। पहला चैप्टर जो है वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र और दूसरा चैप्टर स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता, जिसमें से हम लोग वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र कंप्लीटली पढ़ चुके हैं। अगर आप लोग उसका वीडियो नहीं देखे हैं तो मैंने उसका लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप लोग वहां से देख सकते हैं। आज हम लोग Chapter-2 स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट जो है स्थिर वैद्युत विभव या फिर कह लीजिए वैद्युत विभव है। तो चलिए पहले वैद्युत विभव को समझते हैं। तो वैद्युत विभव को समझने के लिए यहां पर एक फोटो है। इस फोटो में क्या-क्या है पहले उसको समझ लेते हैं। इस फोटो में एक पॉइंट कैपिटल ओ है, ये जो रेड डॉट दिख रहा है आपको ये पॉइंट कैपिटल ओ है और इस पॉइंट कैपिटल ओ पर एक प्लस कैपिटल क्यू आवेश रखा है। तो उस प्लस कैपिटल क्यू आवेश के कारण क्या होगा, उसके चारों ओर क्षेत्र होगा, वैद्युत क्षेत्र होगा। तो उस वैद्युत क्षेत्र को मैंने इन क्षेत्र रेखाओं के द्वारा निरूपित किया है। अब इसी वैद्युत क्षेत्र में एक पॉइंट ए है जहां पर हमें वैद्युत विभव ज्ञात करना है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि एक धन परीक्षण आवेश जो कि अनंत पर है, उस धन परीक्षण आवेश को अनंत से लेकर के आते हैं कहां पे, इस बिंदु ए पर। तो अब ये सोचिए कि इस धन परीक्षण आवेश प्लस स्मॉल क्यू नॉट को जब हम इस वैद्युत क्षेत्र के भीतर लाएंगे तो क्या होगा, इसके ऊपर देखिए ये जो प्लस कैपिटल क्यू आवेश है, इस प्लस स्मॉल क्यू नॉट आवेश पर क्या करेगा, प्रतिकर्षण बल लगाएगा। तो उस प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध जो बाह्य कर्ता होगा, जो इस प्लस क्यू नॉट आवेश को लेकर के आएगा, उसको कार्य करना पड़ेगा। तो मान लेते हैं कितना कार्य करना पड़ रहा है, डब्ल्यू। तो वो कार्य डब्ल्यू और ये जो धन परीक्षण आवेश है इसका परिमाण यानी उसकी मात्रा वो क्या हो गई, क्यू नॉट।
ये जो अनुपात हुआ वो क्या कहलाएगा, इस बिंदु पर विभव कहलाएगा। कहने का अर्थ ये हुआ कि धन परीक्षण आवेश को जब हम लेकर के आएंगे अनंत से कहां, वैद्युत क्षेत्र के भीतर बिंदु ए तक, तो हमें कार्य करना पड़ेगा। क्यों कार्य करना पड़ेगा? क्योंकि ये प्लस कैपिटल क्यू जो होगा उसके ऊपर प्रतिकर्षण बल लगाएगा, तो उस प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध बाह्यकर्ता को कार्य करना पड़ेगा, तो वो कार्य कितना है, मान लेते हैं डब्ल्यू है। तो और आपका जो धन परीक्षण आवेश है उसका जो परिमाण है, उसकी जो मात्रा है, इन दोनों का जो अनुपात होगा वही क्या कहलाएगा, इस बिंदु पर विभव कहलाएगा। तो फोटो के अनुसार तो आपको समझ में आ गया, तो फोटो से जो कहानी बनी वो भी आपको समझ में आ रही होगी। तो उस कहानी से जो परिभाषा निकलती है वो कुछ इस प्रकार से होती है कि किसी धन परीक्षण आवेश को अनंत से वैद्युत क्षेत्र के भीतर किसी बिंदु तक ले आने में किया गया कार्य, जो कि कितना है, W है, तथा धन परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति, निष्पत्ति कहिए या अनुपात कहिए, दोनों बात एक ही है, वो क्या कहलाता है, वैद्युत क्षेत्र में उस बिंदु पर वैद्युत विभव कहलाता है। तो बात क्लियर हो रहा होगा कि वैद्युत विभव क्या है। अब देखिए यहां पर आगे क्या है कि वही चीज है कि अनंत से बिंदु ए तक धन परीक्षण आवेश को लाने में किया गया कार्य कितना हम मान लिए W, और धन परीक्षण आवेश का परिमाण कितना है क्यू not. तो इन दोनों का अनुपात देखिए वही क्या कहलाएगा, बिंदु ए पर विभव। तो बिंदु ए पर जो विभव होगा वी ए, वो क्या हो जाएगा, W by Q not. तो इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, W कार्य का मात्रक क्या होता है, जूल, और क्यू not जो आवेश है तो आवेश का मात्रक क्या होता है, कुलाम, तो जूल प्रति कुलाम, इसी को हम क्या बोलते हैं, वोल्ट बोलते हैं। एक जूल प्रति कुलाम जो होता है वो एक वोल्ट के बराबर होता है। तो वैद्युत विभव आपको समझ में आ गया होगा। तो वैद्युत विभव की परिभाषा एक और तरीके से दी जा सकती है। अब इसी सूत्र में आप देखिए कि अगर क्यू not का मान एक रख दिया जाए तो W क्या हो जाएगा, वी ए के बराबर, यानी किया गया कार्य ही क्या होगा, विभव के बराबर होगा। तो अगर यही धन परीक्षण आवेश एकांक हो, यानी उसकी मात्रा एक हो, तो एकांक धन परीक्षण आवेश को, एकांक धन परीक्षण आवेश को अनंत से वैद्युत क्षेत्र के भीतर किसी बिंदु तक ले आने में किया गया कार्य उस बिंदु पर वैद्युत विभव कहलाता है। यानी अगर हम इस धन परीक्षण आवेश की मात्रा को एकांक कर दें तो उस एकांक धन परीक्षण आवेश को वैद्युत क्षेत्र के भीतर अनंत से लाने में जो किया गया कार्य होगा वो क्या कहलाएगा, वैद्युत क्षेत्र के भीतर उस बिंदु पर वैद्युत विभव कहलाएगा। तो दोनों प्रकार से आप परिभाषा दे सकते हैं, जैसा आप चाहें। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। परीक्षा में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आता है कि वैद्युत विभव की बीमा क्या होगी। तो आइए हम लोग देख लेते हैं कि वैद्युत विभव की बीमा हम लोग कैसे निकालेंगे। तो देखिए यहां पर वैद्युत विभव की बीमा ज्ञात करने के लिए हमें सूत्र पता होना चाहिए कि विभव का क्या सूत्र होता है। तो विभव का सूत्र जो आपको पता है कार्य बटे आवेश यानी W by Q not ये होता है। तो विभव की जो बीमा होगी वो क्या होगी, कार्य की बीमा बटे आवेश की बीमा के बराबर होगी। तो कार्य की बीमा आपको याद होगा कि M L two T minus two होता है और आवेश की बीमा क्या होती है, ए टी होती है। तो ए टी कैसे होती है आप लोग ये भी देख लीजिए कि I is equal to Q by T होता है। तो इस प्रकार से यहां से जो Q is equal to I T हो जाएगा। तो Q की जो बीमा होगी वो कितनी होगी, I की बीमा इंटू T की बीमा। तो I की बीमा क्या है, A, और T की बीमा क्या होती है, कैपिटल T होती है, समय है तो उसकी बीमा कैपिटल T। तो इस प्रकार से ये क्या आ गया, ए टी। तो आवेश की बीमा क्या होती है, ए टी होती है। तो और आपको पता है कार्य की बीमा M L two T minus two. तो इस प्रकार से जब इसको हल करते हैं तो हमारा क्या आ जाता है, M L two T minus three A minus one. तो विभव की बीमा आपकी क्या आ जाती है, आपकी M L two T minus three A minus one. इस प्रकार से विभव की बीमा आ जाती है। तो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में आप आसानी से इसे कर सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग वैद्युत विभवांतर जानेंगे कि वैद्युत विभवांतर क्या होता है। तो वही पुराना काम करेंगे कि सबसे पहले फोटो और उस फोटो से कहानी बनाएंगे और उस कहानी से हम लोग वैद्युत विभवांतर की परिभाषा निकाल लेंगे। तो फोटो में आप देख सकते हैं कि एक पॉइंट है जिस पर एक प्लस कैपिटल क्यू आवेश रखा है। तो उस प्लस कैपिटल क्यू आवेश के चारों ओर क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र होगा, जिसको यहां पर वैद्युत क्षेत्र रेखाओं के द्वारा दिखाया गया है, आप देख सकते हैं। और उसी वैद्युत क्षेत्र में दो पॉइंट लिए गए हैं, एक पॉइंट ए है और दूसरा पॉइंट बी है। ठीक, इन्हीं दोनों पॉइंट के बीच जो विभवांतर होगा वो हमें ज्ञात करना है। तो उसके लिए हम क्या कर लेते हैं कि बिंदु बी पर एक प्लस स्मॉल क्यू नाट धन परीक्षण आवेश रख लेते हैं। अब इस धन परीक्षण आवेश को बिंदु बी से ए तक ले आते हैं। तो जब आप बिंदु बी से ए तक लेकर आओगे तो इस प्लस क्यू के कारण इस पर जो प्रतिकर्षण बल लग रहा है उस प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ेगा। तो हम मान लेते हैं कि प्लस कैपिटल क्यू आवेश यानी धन परीक्षण आवेश को बी से ए तक ले आने में जो किया गया कार्य है वो कितना है, डब्ल्यू ए बी के बराबर है। देखिए यहां पर लिखा हुआ है धन परीक्षण आवेश को बिंदु बी से ए तक ले आने में किया गया कार्य कितना है, डब्ल्यू ए बी के बराबर है। और इस धन परीक्षण आवेश क्यू नाट का जो परिमाण है वो कितना है, क्यू नाट है। ठीक, तो इस धन परीक्षण आवेश को ले आने में किया गया कार्य और धन परीक्षण आवेश का परिमाण दोनों का अनुपात क्या कहलाएगा, इन बिंदुओं के बीच का विभवांतर कहलाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से परिभाषा क्या बन गई हमारी कि किसी धन परीक्षण आवेश को वैद्युत क्षेत्र के भीतर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले आने में किया गया कार्य तथा धन परीक्षण आवेश के मान की निष्पत्ति, निष्पत्ति अथवा अनुपात वैद्युत क्षेत्र के उन बिंदुओं के बीच विभवांतर कहलाता है। तो बात क्लियर हो रहा होगा।
तो यहां पर देखिए कि बिंदु ए और बी के बीच विभवांतर कितना है, V A minus V B, यानी ए और बी के बीच जो विभव का अंतर है वो कितना होगा, बी से ए तक धन परीक्षण आवेश को ले आने में किए गए कार्य और धन परीक्षण आवेश का जो मान है उनका अनुपात के बराबर। तो विभवांतर को यहां पर हम डेल्टा वी से दिखा दे रहे हैं, तो डेल्टा वी कितने के बराबर हो गया, डब्ल्यू ए बी बटे क्यू नाट, और मात्रक वही जो विभव का मात्रक होगा वोल्ट। तो इस प्रकार से वैद्युत विभवांतर की परिभाषा हम दे सकते हैं। अब वैद्युत विभवांतर की परिभाषा एक और तरीके से दे सकते हैं, वो क्या है कि अगर हम क्यू नाट का मान क्या कर दें, एक कर दें, यानी जो परीक्षण आवेश है, जो धन परीक्षण आवेश है उसकी मात्रा को हम एकांक कर दें, तो क्या हो जाएगा, बिंदु बी से ए तक ले आने में जो किया गया कार्य होगा वही क्या होगा, उन बिंदुओं के बीच का विभवांतर होगा। तो परिभाषा इस प्रकार से भी दी जा सकती है कि किसी एकांक धन परीक्षण आवेश को वैद्युत क्षेत्र के भीतर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले आने में किया गया कार्य उन बिंदुओं के बीच विभवांतर कहलाता है। तो बात क्लियर हो रहा होगा, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत विभव ज्ञात करना सीखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग फोटो पे ही आएंगे और उस फोटो से जो कहानी बनेगी उसको लिखेंगे, जो कि यहां पर आप देख रहे हो लिखा हुआ है, आपको भी इसी प्रकार से लिखना होगा। तो चलिए पहले फोटो से हम लोग समझते हैं कि फोटो क्या कह रहा है। फोटो में आप देखेंगे कि एक बिंदु कैपिटल ओ है और इस बिंदु कैपिटल ओ पर एक प्लस कैपिटल क्यू आवेश रखा है। इस प्लस कैपिटल क्यू आवेश से स्मॉल are दूरी पर एक दूसरा बिंदु कैपिटल ए है और इस बिंदु कैपिटल ए पर हमें इस प्लस कैपिटल क्यू आवेश के कारण वैद्युत विभव ज्ञात करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम मान लेते हैं कि अनंत पर, यानी इस प्लस कैपिटल क्यू आवेश से बहुत दूर कोई धन परीक्षण आवेश प्लस क्यू नाट रखा हुआ है, अनंत पर है, जो कि यहां पर आपको दिखा रहा है कि अनंत इस ओर दिखाया गया है। अब उस अनंत से हम क्या करते हैं कि प्लस स्मॉल क्यू नाट आवेश, जो कि धन परीक्षण आवेश है, उसको हम बिंदु बी पर लाते हैं। तो बिंदु बी जो है बिंदु ओ से स्मॉल एक्स दूरी पर है, आप चित्र में देख सकते हैं, ठीक है। तो अनंत से प्लस क्यू नाट को हम कहां पर लेकर आते हैं, सबसे पहले बिंदु बी पर लेकर आते हैं। तो इस प्लस स्मॉल क्यू नाट पर प्लस कैपिटल क्यू आवेश क्या करता है, प्रतिकर्षण बल लगाता है, और कितना लगाता है, कैपिटल एफ के बराबर। तो कूलाम के नियम के अनुसार वो बल कितना हो जाएगा, एक बटे चार pi epsilon naught capital Q small Q naught बटे एक्स स्क्वायर, इतना बल हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं कि बिंदु बी से बिंदु सी तक जो कि बिंदु बी और बी, बिंदु बी और बिंदु सी के बीच की जो दूरी है अल्प है, जिसको हम देखिए दिखाए हैं डी एक्स से, बहुत छोटी दूरी है। तो उस प्लस क्यू नाट आवेश को बिंदु बी से बिंदु सी तक लेकर आते हैं। तो जब बिंदु बी से बिंदु सी तक लेकर आएंगे तो इस प्रतिकर्षण बल के विरुद्ध हमें कार्य करना पड़ेगा। तो चूंकि दूरी बहुत छोटी है तो किया गया कार्य भी क्या होगा, बहुत छोटा होगा। तो कितना होगा, मान लेते हैं कि वो डी डब्ल्यू के बराबर होगा। तो यहां पर देखिए लिखा गया है कि हम प्लस क्यू नाट आवेश को बिंदु बी से सी तक दूरी डी एक्स तक ले जाते हैं, इस क्रिया में कृत कार्य कितना होगा, डी डब्ल्यू। बहुत छोटी दूरी तक विस्थापित किया जा रहा है तो किया गया कार्य भी क्या होगा, बहुत छोटा होगा। तो कार्य की परिभाषा से क्या होता है, कार्य बराबर बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन। चूंकि देखिए बल इधर लग रहा है और विस्थापन इधर हो रहा है, इसलिए बल तो F होगा लेकिन विस्थापन क्या होगा, माइनस डी एक्स होगा, क्योंकि जो विस्थापन है वो बल आरोपित बल की दिशा के विपरीत दिशा में है। तो कृत कार्य क्या हो जाएगा, F into minus D x के बराबर हो जाएगा। अब समीकरण एक से F का मान इसमें रख लेते हैं, तो जब रखते हैं तो हमारा dw क्या मिल जाता है, one by four pi epsilon naught capital Q small q naught by x square into minus d x इतना जाता है। अब माइनस को हम क्या कर लेते हैं, बाहर कॉमन ले लेते हैं, तो इतना हमारा आ जाता है कितना, one by four pi epsilon naught capital Q small q naught बटे एक्स स्क्वायर डी एक्स ये हो जाता है। तो इस प्रकार से जो इस अल्प दूरी तक विस्थापित करने में हमें किया गया कार्य कितना मिल जाएगा, क्यू क्यू नाट बटे चार पाई एप्सिलॉन not एक बटे x square into d x के बराबर होगा। अब देखिए हम मान लेते हैं कि अनंत से उस परीक्षण आवेश को बिंदु ए तक ले आया गया है, ठीक। तो अनंत से बिंदु ए तक लेकर आएंगे तो कुल कार्य कितना करना होगा, तो कुल कार्य कितना होगा, देखिए तब हमें क्या करना होगा कि इस अल्प दूरी तक विस्थापन में जो किया कार्य होगा उसका हमें समाकलन करना होगा, ठीक। तो समाकलन करेंगे और लिमिट क्या रखेंगे, कहां से कहां तक लेकर आ रहे हैं हम, अनंत से स्मॉल are दूरी तक। हाँ देखिए अनंत से हम उसको बिंदु ए तक लेकर आ रहे हैं, तो इसीलिए यहां पर लिमिट में जो लोअर लिमिट होगा वो इंफिनिटी रखेंगे और अपर लिमिट क्या रखेंगे, आपका स्मॉल are रखेंगे। तो जब हम डी डब्ल्यू का समाकलन कर देंगे इस लिमिट के अंतर, अंतराल में, तो हमें क्या हो जाएगा, कुल कार्य मिल जाएगा, अनंत से बिंदु ए तक ले आने में किया गया कुल कार्य होगा। तो यहां से डी डब्ल्यू का मान यहां पर रख लेते हैं, तो हमें क्या मिल जाता है, इस प्रकार से आ जाता है। ऋण चिन्ह को और जितने भी नियत पद हैं उन सबको हम क्या कर लेते हैं, समाकलन के चिन्ह के बाहर कर लेते हैं। तो कितना आता है, W is equal to minus capital Q small q naught बटे चार पाई एप्सिलॉन not, समाकलन का चिन्ह और लिमिट क्या होगा, लोअर लिमिट इंफिनिटी और अपर लिमिट स्मॉल are, और भीतर क्या बचेगा, केवल एक बटे एक्स स्क्वायर। ये सब क्या है आपके नियत पद हैं, केवल जो आपका वेरिएबल है, जो चर है, वो x है, वही परिवर्तनशील है। तो यहां पर एक बटे एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो इस प्रकार से जब एक बटे एक्स स्क्वायर का जब हम समाकलन करते हैं तो कितना आता है, माइनस एक बटे एक्स आता है। अब बहुत लोग को इसमें प्रॉब्लम हो रही होगी कि माइनस एक बटे एक्स कैसे आता है, तो हम आपको बता देते हैं कि x पर घाते n का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, x पर घाते n प्लस वन बटे n प्लस वन, इतना समाकलन होता है। तो यहां पर एक बटे एक्स स्क्वायर का समाकलन करना था, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं x पर घाते ऋण दो डी एक्स। तो ये जब समाकलन करेंगे तो आएगा ऋण दो प्लस एक बटे ऋण दो प्लस एक, तो इस प्रकार से x पर घाते ऋण एक बटे ऋण एक आ जाएगा। तो इसी को हम क्या लिख सकते हैं, माइनस एक बटे एक्स। तो यही चीज हम वहां पर लिखे हुए हैं कि जब हम एक बटे एक्स स्क्वायर का समाकलन करेंगे तो कितना आ जाएगा, माइनस एक बटे एक्स आ जाएगा। और लिमिट यहां पर हम लोग लिख देते हैं, लोअर लिमिट और अपर लिमिट। अब हमें क्या करना है, इसके आगे इसके आगे हमारा जो है अपर लिमिट और लोअर लिमिट के मान रखने हैं। तो यहां पर देखिए जो हो जाएगा क्यू क्यू नाट बटे चार पाई एप्सिलॉन not bracket में एक बटे आर माइनस एक बटे इंफिनिटी, मतलब पहले अपर लिमिट फिर बाद में लोअर लिमिट। अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को घटा देंगे, अपर लिमिट का मान रख के फिर लोअर लिमिट का मान रखेंगे, दोनों में अंतर उसका देख लेंगे। तो क्या आ जाएगा हमारा, एक बटे इंफिनिटी का मान कितना होगा, शून्य। तो इस प्रकार से जो कृत कार्य होगा W बराबर एक बटे चार pi epsilon naught capital Q small Q naught बटे आर के बराबर आ जाएगा। यानी अनंत से बिंदु ए तक ले आने में धन परीक्षण आवेश को किया गया कार्य कितना होगा, इतने के बराबर होगा। अब किया गया कार्य हमें मिल गया। अब इसके आगे हम क्या करते हैं कि वैद्युत विभव की परिभाषा से वो क्या कहता है कि जो विभव होता है बिंदु ए पर वो किए गए कार्य और परीक्षण आवेश के मान के अनुपात के बराबर होता है। तो किया गया कार्य हमारा कितना था, एक बटे चार pi epsilon naught capital Q small Q naught बटे आर, और ये आपका जो परीक्षण आवेश का परिमाण है यहां रख दिए, तो क्यू नाट क्यू नाट से क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो इस प्रकार हमें विभव मिल जाएगा वी ए कितना, one by four pi epsilon naught capital Q by small R volt. ठीक, तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, बिंदु आवेश के कारण किसी बिंदु पर वैद्युत विभव ज्ञात कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और किसी भी प्रकार की जो समस्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, लाइक शेयर और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर जरूर करें। धन्यवाद।